Success Warrior चैनल में आपका स्वागत है और हम यहाँ examination point of view point to point बात करेंगे, सीधी बात नो बकवास। यस, तो एक बहुचर्चित विषय रहा है, हमेशा आपके जहन में रहा है कि आखिर संविधान लिखा किसने है, बाबा साहब अंबेडकर ने या एक नाम आता है प्रेम बिहारी राजदा। ये दोनों नाम में कॉन्फ्लिक्ट है, लेकिन हम एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू क्या सोचते हैं, अगर एग्जामिनेशन में आएगा तो क्या हमको ट्रिक मारना रहेगा, वो हमारे लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ओके, तो आइए चर्चा करते हैं। जब संविधान सभा बना तो इसके बारे में हम लोग जानते हैं कि इसका जो मुख्य संवैधानिक सलाहकार थे, यह मैं दिखाना चाहता हूं, आपको दिख भी रहा होगा, मुख्य जो संवैधानिक सलाहकार थे वो बी एन राव थे। ये कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जा चुका है, ये इंपॉर्टेंट है। और इसका जो प्रतीक था संविधान सभा का वो हाथी था, ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, अब तक पूछा नहीं गया है, अगर नए प्रश्न बनते हैं तो आपसे पूछा जा सकता है। उसके जो सचिव या सभापति थे वो एच वी आर अयंगर थे। यस, और एल एन मुखर्जी, यहाँ एक नाम दिख रहा होगा आपको, यह संविधान सभा के चीफ ड्राफ्टमैन थे। अगर आपसे पूछा संविधान सभा का चीफ ड्राफ्टमैन कौन था उस समय जो उसको ड्राफ्ट कर रहा था, वो एल एन मुखर्जी थे। अब हम लोग आते हैं प्रस्तावना में। प्रस्तावना आखिरकार किसने लिखा था? तो प्रस्तावना को कहा था कि प्रेम बिहारी राजदा, याद रखिएगा ये बहुत अच्छा नाम, इंपॉर्टेंट नाम है, प्रेम बिहारी राजदा द्वारा लिखा गया और इसे बी ब्यूहर राम मनोहर सिन्हा, ये काफी नया नाम है, इंपॉर्टेंट है, ब्यूहर राम मनोहर सिन्हा द्वारा इसे अलंकृत किया गया था, तो सजाया गया था। यानी प्रस्तावना को अगर क्वेश्चन कोई पूछे, याद रखिएगा प्रस्तावना या उद्देशिका प्रस्तुत करना और लिखना दोनों में फर्क होगा। जब प्रस्तुत करने की बात आती है तो जवाहरलाल नेहरू थे, अगर लिखने की बात आएगी तो आप जवाहरलाल नेहरू मत मार दीजिएगा। ओके, तो प्रस्तावना को प्रेम बिहारी राजदा द्वारा लिखा गया था और ब्यूहर राम मनोहर सिन्हा द्वारा अलंकृत किया गया था। अब प्रश्न उठता है कि मूल संविधान किसने लिखा? याद रखिएगा मूल संविधान जो है प्रेम बिहारी, जो हाथ, मूल संविधान लिखने का मतलब हाथ से, प्रेम बिहारी नारायण राजदा ये कैलीग्राफर थे और इन्होंने मूल संविधान को इटैलिक श्रेणी में लिखा है। यानी मूल संविधान जो हमारा लिखा गया है इटैलिक श्रेणी में लिखा गया है प्रेम बिहारी नारायण राजदा द्वारा, उनके द्वारा इन्होंने अपने हाथ से लिखा था, हस्तलिखित, यहाँ मैं टिक भी लगा दे रहा हूँ, हस्तलिखित था। क्लियर। और अब यहाँ पे हम लोग ब्रैकेट में देख लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको मैं बताता हूँ, आप, आप लोग साथ में लिखते रहिएगा। मूल संविधान का हिंदी संस्करण याद रखिएगा, यह अंग्रेजी में लिखी गई थी। जो मूल संविधान का हिंदी संस्करण जो हुआ था वसंत कृष्ण वैद्य ने किया था, वसंत कृष्ण वैद्य ने किया था और नंदलाल बोस ने, यहां देखिएगा, उसे ज्यामितीय ढंग से अलंकृत किया था, सजाया था। यानी कि अगर कभी आपसे पूछ दे कि मूल संविधान का हिंदी अनुवाद किसने किया था, आपका सीधा आंसर होगा वसंत कृष्ण वैद्य और नंदलाल बोस ने उसे सजाया था। तो स्वाभाविक बात है। और बाबा साहब अंबेडकर जो वो कमेटी बनी थी उसके ड्राफ्टमैन, चीफ, चीफ मतलब कि हेड थे जी, उस प्रारूप कमेटी के, संविधान के प्रारूप कमेटी के बाबा साहब हेड थे, उनके ही अधीन ये सब कार्य हो रहे थे। ओके।